है एक हर गहां है okay है हेलो वेलकम टूरी लेर्न अ प्लीज लाइक यंच्टेञ्स सब्सक्राइब आज हम लोग पढ़ेंगे रिवर्स ब्रेकडाओन तो रिवर्we 스ड्डाउन जो होता है उद दो प्रकार का होता है एक होता है involved breakdown एक होता ब्रेकडाउन जो होता है उद्दो प्रकार का होता है एक होता है एक होता है जिने ब्रेकडाउन दोनों को बारी-बारी सपढ़ेंगे उससे पहले ये पढ़ेंगे कि एक रिवर्स ब्रेकडाउन होता क्या है तो जो रिवर्स ब्रेकडाउन होता है reverse breakdown एक निश्चित मान पर यानि reverse voltage के एक निश्चित मान पर धारा की तेजी से पढ़ जाने की प्रक्रिया जो होती है उसे क्या काते हैं? breakdown या भंजन काते हैं यानि वो voltage जिस पर यह गटना काती है उसे breakdown voltage काते हैं यह फिस रिपीट करते हैं reverse voltage के एक निश्चित मान पर धारा के तेजी से पढ़ जाने की प्रिकरिया कोई breakdown या भंजन कहते हैं और यह breakdown जिस voltage पर होता है उसे भी breakdown voltage कहते हैं जो जक्सन breakdown होता है मुख्यता दो प्रकार से होता है wine ब्रिकडाउं एक में होता है जीनर divides यानि जो डाइओड है रिवर्स वायस में तो उसमें करेंड का प्रवाब होता है करान होता है यदी क्या करेंगे reverse voltage को अधिक बढ़ा दें तो जो minority carrier की गती है वह बहुत अधिक बढ़ जाती ठीक है तथा आउच्छा से गुजरने वाले इलेक्टरानों की गती जुजा भी बहुत अधिक बढ़ जाती यानि कि गती बहुत अधिक बढ़ जाने से जो डिप्लीशन छेत्र होता है उनकी गती उर्जा भी बहुत अधिक बढ़ जाती और ऐसा जब बहुत अधिक गती उर्जा वाला कि जिससे इलेक्टरान और भॉल दोनों एक साथ उत्पन होते हैं इस प्रकार जो आवेस वाग उत्पन होते हैं वो अधिक उच्छ बोल्टेज के कारण उच गती उर्जा प्राप्ट कर लेते हैं चुकि रिवर्स बोल्टेज बहुत कुछ बोल्टेज होता है जिससे जो और इस प्रकार टकराने और सह अश्यूदी बंद शूटने से यह प्रक्रिया लगतार चलने की कारा हैं इलेक्रान वोल की संक्या इतनी बढ़ जाती है जिसे एवलांच मल्टिप्लिकेशन का जाता है और डाइवोड में जो रिवर्स करेंट हो बहुत तेजी से बढ़ने लगती है और इस प्रिक्रिया को या इस सिच्वेशन को एवलांज ब्रिकडाउन का जाता है या यह सिच्वेशन एवलांज ब्रिकडाउन हो जाती है और जिस बॉल्टेज पर यह ब्रिकडाउन होता है करें से आधा रहें zap है कर था था यानि ज情 अविघ दाउन कव कभिछा जाता है यानि वी सब्सक्राइब होता है ताहप बढ़ाने से भी aplikdo운 recovery कर साथ कि नेच्टंब जीनर breakdown पिर टाउझ होता है याफिये यह आप बंदी जोकि फ्रिक्डाउन अभल में होसकता है यह तो दोपिंग कर देंगे तो अधिक मैजोर्टी करिया रहे तो अधिक बहुत अधिक होंगे जीनर प्रिक्डाउन होता है वो ऐसी डायोडों होता है जहां डूपिंग उच्छ होती है यह अंतता पी डायोड की तो डूपिंग उच्छ होने के कारण जो डिपलीशन की छत की चवड़ाई वहते हैं क्योंकि जो majority career है उनकी संख्या जादे होगी और जो minority career है उनकी संख्या बहुत कम होगी लेकिन इतने कम चवड़ाई में जक्सन पर उत्पन जो electric field होता है वो depletion set की चवड़ाई की बित्क्रमान पाती होने के कारण बहुत अधिक हो जाता है जैसे चुकि depletion layer जादे है डोपिंग की वज़ए से बहुत पतला हो जाता है अत्व जो d कमान है यानि जो depletion layer की चवड़ाई कम होगी तो electric field जदा होगा जो depletion layer पर electric field हो बहुत जादे हो जाता है अत्व इस electric field के करणं यानि high electric field के करणं जो depletion layer के semiconductor atom होते हैं स्योंची एलिक्टान पर बहुत अध्यतिक फोर्स लगाते हैं जिससे इन में जो स्योंची बंध तूटने लगते हैं और भारी-संक्या में इलेक्टान हूल पेर का उत्पादम होता है। यह आज रिवर्स बोल्टेज वरात-रूरीक होते हैं ये जो भारी संख्या में इलेक्टान होल यूग में उत्पन होते हैं ये रिवर्स वोल्टेश की कारण होते हैं तथा डायोड में रिवर्स धारा कामान तेजी से बढ़ता है इस प्रक्रिया को जिससे डिप्लीशन लेयर में उपस्थिक सेमिकंडक्टर प्रदार्त के परमा इलेक्ट्रानों के स्वयोजी बंद टूड जाते हैं जिस में इलेक्ट्रानों के स्वयोजी बंद टूड जाते हैं जिससे बहुत अधिक रिवर्स करेंट प्रवाइट होती है इसे जीनर ब्रिक्डाउन का जाता है थैंक्यू